बच्चों, आज हम पढ़ेंगे प्रकीर्ण प्रश्न संग्रह दो और इस प्रश्न संग्रह में जो प्रश्न है उसको हम हल करेंगे। इसमें जो पहला प्रश्न आपके सामने दिखाई पड़ रहा है वो है, एंजल ने नौ प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से पंद्रह हजार रुपये कुछ वर्षों के लिए बैंक में जमा किए। अवधि पूर्ण होने पर उसे चौवन सौ रुपये साधारण ब्याज मिला, तो उसने कितने वर्षों के लिए रकम जमा की थी? अब ये जो प्रश्न है साधारण ब्याज से संबंधित है और इस प्रश्न में हम देखेंगे कौन सी चीज़ें दी हुई हैं और हमें निकालना क्या है, वर्ष यानी समय निकालना है। चलो हम करते हैं इसको। अब इस प्रश्न में हम देख रहे हैं किसी भी ऐसे प्रश्नों में क्या रहता है, हमें चार राशियाँ रहती हैं, मूलधन, दर, समय और ब्याज।
हेलो
इन चार राशियों में तीन राशि दी रहती है और एक राशि हमें ज्ञात करना रहता है।
नहीं मैं तो घर पे है, मेरे को अभी काम चल रहा है।
तो अभी इस प्रश्न में हमें दिया क्या हुआ है, नौ प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से, यानी दर हमें कितना दिया हुआ है, नौ प्रतिशत दिया हुआ है।
बेटा बेटा ये भी
और कुछ वर्षों के लिए पंद्रह हजार रुपये कुछ वर्षों के लिए, यानी मूलधन हमारा कितना हो गया, पंद्रह हजार रुपये जमा किए।
हाँ हाँ
अवधि पूर्ण होने पर उसे रुपये चौवन सौ रुपये साधारण ब्याज मिला, यानी ब्याज कितना है, चौवन सौ।
हाँ हाँ
जितना दिया हुआ है सभी राशियों को उसके सामने हम लिख देंगे। तो उसने कितने वर्षों के लिए रकम जमा की थी, हम यानी हमें ज्ञात क्या करना है, समय।
हाँ
तो जैसा कि हम लोग जानते हैं हमारा फार्मूला क्या होता है, हमारा फार्मूला होता है ब्याज बराबर
फीडबैक ले लेने को बोला अच्छा हाँ हाँ तेरे को डेमो देना नहीं नहीं समझता।
म गुणे स गुणे द बटे सौ। ये हमारा ब्याज का फार्मूला है। अब इसमें हमको ज्ञात क्या करना है, समय। ये हमें समय ज्ञात करना है। तो समय ज्ञात करने का फार्मूला क्या हो जाएगा, समय बराबर क्या हो जाएगा, ब्याज गुणे सौ बटे, अब देखिए समय यहाँ पर है, ये दोनों नीचे चलाया गया, यानी म गुणे द. समय बराबर क्या होएगा, ब्याज गुणे सौ बटे मूलधन गुणे दर। अब इस फार्मूले में हम अपना ये मान रख देंगे, मान रख दीजिए, समय बराबर ब्याज, ब्याज कितना है हमारा, ब्याज कितना है चौवन सौ, तो यहाँ हम चौवन सौ लिख देंगे, गुणे
अरे यार तीन टीम तेरे को ही लटकाता है रे। अरे हाँ
सौ बटे मूलधन कितना है पंद्रह हजार, पंद्रह हजार गुणे दर कितना है नौ।
हाँ हाँ हाँ।
अब ये ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे, ये ज़ीरो भी कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे देखिए नौ एक कम नौ, नौ छंग चौवन, साठ आ गया यहाँ पे। ये पंद्रह से कटेगा, पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह चौक साठ, यानी समय कितना आ गया हमारा, यहाँ पे अंश में कितना बचा चार, यानी चार वर्ष।
अरे डेंजर लोग है ये लोग।
हमारे हमसे जो प्रश्न में पूछा था कितने वर्षों के लिए रकम जमा की थी, तो चार वर्षों के लिए रकम जमा की थी।
ओके ओके।
ये हमारा पहला प्रश्न हल हो गया। अब हम दूसरा प्रश्न हल करेंगे। अगला प्रश्न हम देखते हैं, किसी रास्ते के डामरीकरण कार्य के लिए दस मजदूरों को चार दिन लगते हैं, तो आठ मजदूरों को कितने दिन लगेंगे?
हाँ।
अब प्रश्न से ही हमें दिखाई पड़ रहा है दस मजदूरों को चार दिन लगते हैं तो आठ मजदूर, मजदूर कम हो गए तो दिनों की संख्या बढ़ जाएगी।
उसको भी ये बहुत काम देते हैं क्या ऐसा वैसा? अच्छा अच्छा।
तो इसका अर्थ हुआ कि ये विलोमानुपात का प्रश्न है।
हाँ हाँ।
अभी हम इसको करना शुरू करते हैं।
ओके ओके।
अब प्रश्न में हमें क्या है, मजदूर हैं और दिन है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे मजदूर लिख लीजिए
हाँ हाँ। नेटवर्किंग वगैरह भी बोला रे।
और यहाँ पे दिन लिख लीजिए। अब हमको मालूम है दस मजदूर हैं, चार दिन लगते हैं।
हाँ वो ऑनगोइंग है। फिर वो कैसा वो लोग मेजरेबल नहीं है, वो ऑनगोइंग है।
अगर मजदूरों की संख्या आठ हो गई तो हमसे पूछा है कि कितने दिन लगेंगे, कि माना एक्स दिन लगेंगे।
ऐसा हो गया। हमारे इसमें बोला था ऐसा करने को, लेकिन मेरा मित्र बोला सही तेरे जैसा कि क्या करेगा तू, मतलब कैसा एंट्री करेगा कि कितना परसेंटेज कंप्लीट हुआ ऐसा।
अब ये हम जानते हैं कि यहाँ पे मजदूर कम होने पर दिन बढ़ेंगे। हमको मालूम है कि मजदूर कम होने पर दिन बढ़ेंगे।
वही तो।
ओके,
वही तो बोलते हैं, थोड़ा मेजरेबल गोल्स डाल, क्योंकि मेरा आ रहा था ना कि ट्रेनिंग वगैरह वेडनेसडे कंप्लीट करेगा, टाइम मैनेजमेंट, स्पेंड मैनेजमेंट वगैरह, कम्युनिकेशन का बोलता है ये सब नहीं मालूम पड़ेगा ऐसा।
इसलिए क्या होगा, अतः यह विलोमानुपात का प्रश्न है। अतः यह विलोमानुपात विलोमानुपात
हम्म। हाँ वही तो, ये सब क्या करेगा, ये सब तेरे लिए है ना, तू बिजनेस के लिए क्या करेगा बता।
में है। ठीक है, तो हम विलोमानुपात में क्या करते हैं, विलोमानुपात में दोनों संख्याओं का गुणनफल होता है, यानी मजदूर और दिन का जो ये दस गुणे चार बराबर आठ गुणे एक्स होगा।
ठीक है। तेरे को अभी हर कोई पहचानता रहेगा ना सीएसओ में।
ठीक है, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, इसलिए आठ गुणे एक्स बराबर दस गुणे चार, यानी मजदूर और दिन की संख्या का स्थिरांक होगा, इधर भी स्थिर हो जाएँगे।
हाँ क्या? हाँ।
अब यहाँ पे हम इसको हल कर लेंगे, x बराबर दस गुणे चार बटे आठ, तो चार एकम चार, चार दूना आठ, फिर दो एकम दो, दो पचे दस, तो x बराबर कितना आया, पाँच दिन, यानी आठ मजदूरों को वही काम करने में पाँच दिन लगेंगे, इसलिए आठ मजदूरों को
अरे मेरा भी अभी ये बीएमएस अकाउंट दिया है मेरे को, ब्रिस्टल मायर्स स्क्विब यूके का फार्मा कंपनी है। ऐसा तो ये लोग का ना ये आधा दिन दो से ग्यारह लॉग इन करते हैं और आधा चार से एक करते हैं। तो इसमें मेरे को घिसते हैं ये लोग चारों वाले हाँ। ऐसा तो कल तो मैं दस बजे ही सो गया।
और उनका देखा उसको उठ के तो दो तीन कॉल था।
मजदूरों को पाँच दिन लगेंगे।
देखते आज क्या बोलता है। लेकिन से एक बंदा तो कुछ बोला नहीं।
ओके,
वो मैंने फाइल पे काम किया था ना एक्स्ट्रा फील्ड में मेरे पेट्रॉन का उसको दी।
ठीक है। अभी हम तीसरा प्रश्न देखते हैं। नसरुद्दीन तथा महेश ने क्रमशः चालीस हजार तथा साठ हजार निवेश कर एक व्यवसाय प्रारंभ किया।
दो तीन लोग हैं उसमें। तो सब लोग का तो दो तीन हफ्ते से क्रेडेंशियल्स ही नहीं था ना तो काम ही नहीं
व्यवसाय में तीस प्रतिशत लाभ हुआ तो प्रत्येक को कितना लाभ हुआ?
लेकिन वो तो दिया ना मेरे अकाउंट
ये भागीदारी का प्रश्न है। देखो, नसरुद्दीन तथा महेश दो जनों ने, यानी अब हम इसको हल करेंगे तो हल करते समय हमको देखना है कि किसका कितना निवेश है और कुल कितना निवेश है। तो यानी कुल पूंजी कितनी लगाई गई। तीसरा प्रश्न हम देखते हैं। तीसरा प्रश्न, कुल निवेश।
करने का ट्रैकर क्लोज टू वर्क करने का मार्केट रिसर्च का कुछ भी काम
कुल निवेश कितना है? एक जन का चालीस हजार है और दूसरे जन का साठ हजार है, यानी कुल निवेश कितना हो गया? एक लाख हो गया। एक लाख रुपए कुल निवेश हो गया। ठीक है, अब एक लाख निवेश हो गया है, पूरा निवेश एक लाख हो गया और प्रारंभ हो गया व्यवसाय। अब उसमें तीस प्रतिशत लाभ हुआ, यानी एक लाख रुपए पे तीस प्रतिशत लाभ हुआ, तो कुल लाभ, कुल लाभ कितना हुआ? एक लाख रुपए था, उस पे तीस प्रतिशत लाभ यानी तीस बटे सौ, एक लाख का तीस प्रतिशत हम निकाल लेंगे।
सबसे बेस्ट क्या तो सी एस ओ है
काट दीजिए जीरो जीरो, ठीक है, दो दो जीरो कट गया। अब यहाँ पे कितना बचा? दस हजार गुणे तीन, यानी तीस हजार रुपये लाभ हो गया। ये तीस हजार रुपये लाभ हो गया, लेकिन इस लाभ के रुपए को इनके निवेश के अनुपात में हमें बांटना है। अब इसको हम आगे कैसे करेंगे देखिए, यानी पहले हम क्या करेंगे, पूंजी का अनुपात निकाल लेंगे। पहले हम पूंजी का अनुपात, कितनी पूंजी लगाए थे उनका अनुपात क्या है, पूंजी का अनुपात,
अगर मेरे भी ऐसे
पूंजी का अनुपात कितना था? चालीस और साठ हजार, चालीस हजार और साठ हजार था। अनुपात मतलब बटे में कर देंगे हम, इसको जीरो जीरो सब काट देंगे, सब जीरो कट जाएगा। यहाँ दो दूना चार और दो तिहाई छः, कितना आया? दो बटे तीन, यानी अनुपात कितना आया? दो अनुपात तीन में उन्होंने अपनी पूंजी लगाई थी। ठीक है, अब इसको मानेंगे, माना नसरुद्दीन, नसीरुद्दीन, नसीरुद्दीन कैसा भाई, नसूर, नसरू, नसीरू, नसरुद्दीन,
अभी तो किया नहीं है।
नसरुद्दीन
ये फ्राइडे को छुट्टी डालेगा।
ने दो यक्स तथा
कौन सा ये फ्राइडे नहीं है ना?
तथा महेश ने
बोली या नेक्स्ट बोली वो?
नेक्स्ट फ्राइडे मतलब ओके।
तीन एक्स की राशि
मतलब आज क्या डेट है? सत्रह अठारह उन्नीस उन्नीस का छब्बीस छब्बीस तारीख ओके
लगाई थी, इसलिए दो एक्स धन तीन एक्स बराबर पूरा लाभ कितना हुआ?
भी बोलते हैं।
तीस हजार का। अब इस तीस हजार को इस अनुपात में हमें बांटना है तो ये कितना हो गया? पाँच एक्स बराबर तीस हजार, एक्स बराबर तीस हजार बटे पाँच, काट देंगे, पाँच छः तीस, छः हजार आया। एक्स बराबर कितना आया? छः हजार रुपये। उसमें नसरुद्दीन की राशि कितनी है? दो एक्स। तो नसरुद्दीन का लाभ कितना था? बराबर दो एक्स। दो एक्स मानी कितना हो गया? दो गुणे एक्स का मान छः हजार है, यानी बारह हजार रुपये नसरुद्दीन का हो गया। और महेश का लाभ कितना हो गया? महेश का लाभ बराबर तीन एक्स है, तीन एक्स है तो ये हो जाएगा तीन गुणे छः हजार, तो कितना हो गया? अठारह हजार रुपये महेश का लाभ हो गया और इसका बारह हजार रुपये लाभ हुआ।
जो बैकग्राउंड है ना
चौथा प्रश्न देखिए, किसी वृत्त का व्यास पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर है तो उसकी परिधि ज्ञात करो। चौथा प्रश्न, व्यास दिया है पाँच दशमलव छः। चौथा प्रश्न हम करेंगे, व्यास बराबर हमको दिया हुआ है पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर। हमको ज्ञात क्या करना है? परिधि ज्ञात करना है वृत्त की, वृत्त की परिधि ज्ञात करना है। ठीक है, अब हमारा फार्मूला क्या है परिधि का? तो परिधि का फार्मूला है परिधि बराबर, अगर हमको व्यास दिया है तो पाई डी होता है। ठीक है, तो पाई का मान बाईस बटे सात गुणे डी मतलब व्यास, तो डी व्यास कितना है? पाँच दशमलव छः सेंटीमीटर। अब हम इसको काट देंगे, सात एक कम सात और सात अट्ठे छप्पन, जीरो दशमलव आठ आ जाएगा। बाईस और आठ का गुणा कर देंगे तो आ जाएगा सत्रह दशमलव छः सेंटीमीटर। ये हो गया हमारा परिधि। अब हम पांचवा प्रश्न देखेंगे इसी तरह। पांचवें प्रश्न में हमें विस्तार करना कहा, करने के लिए कहा गया है, तो विस्तार करने के लिए हम सूत्र की सहायता से करेंगे। ठीक है, तो पहला सवाल हम लिख लेते हैं, दो ए ऋण तीन बी का वर्ग।
पहला है दो ए ऋण तीन बी का पूर्ण वर्ग, यानी ये, ये किस फार्मूले के हिसाब से चलेगा, ए ऋण बी का वर्ग। तो ये विस्तार करेंगे तो ए ऋण बी का पूर्ण वर्ग का विस्तार क्या होता है, ए वर्ग ऋण दो ए बी धन बी का वर्ग। अब इसको हल कर देंगे, मान रख देंगे, ये हमारा ए है और ये हमारा बी है, तो ए की जगह हम रखेंगे दो ए का वर्ग ऋण दो गुणे ए, ए यानी दो ए गुणे बी, बी यानी तीन बी, धन बी का वर्ग यानी ये जो दूसरी संख्या दूसरा पद है, दूसरे पद का वर्ग यानी तीन बी का वर्ग। हल कर देंगे हम, दो ए का वर्ग कितना हो गया, चार ए वर्ग ऋण संख्याओं का गुणा कर लेंगे, दो दूना चार, चार तिहाई बारह, बारह ए बी धन यहाँ पे तीन का वर्ग नौ और बी का वर्ग, यानी ये हमारा उत्तर आ गया दो ए ऋण तीन बी का पूर्ण वर्ग हमारा ये उत्तर हो गया। ये पहला प्रश्न था पांचवें प्रश्न का विस्तार का। अब हम दूसरा प्रश्न हल करेंगे। दस धन वाई का वर्ग है, अब इसको हम यहाँ पे धन का निशान है तो वाई धन दस भी कर सकते हैं और इस तरह से भी कर सकते हैं हम, इसको हम वाई धन दस भी लिख सकते हैं। और ये किस फार्मूले से होगा, ए धन बी का पूर्ण वर्ग, द्विपद का वर्ग में हमने फार्मूला सीखा हुआ है, ये फार्मूले को पहले हम लिख लेंगे। अब इसमें मान रखते जाइए, पहला पद ए का वर्ग यानी पहला पद क्या है वाई, तो वाई का वर्ग हो जाएगा धन दो गुणे पहला पद, पहला पद वाई है गुणे दूसरा पद यानी दस, धन बी का वर्ग, बी का वर्ग यानी दूसरे पद का वर्ग यानी दस का वर्ग। ये सिंपल है एकदम, वाई वर्ग धन इन संख्याओं का तीनों का गुणा है यहाँ पे, तो दो दहा में बीस वाई धन दस का वर्ग कितना हुआ बीस। तो ये हमारा उत्तर आ गया दस धन वाई के पूर्ण वर्ग का। अब हम तीसरा प्रश्न हल करेंगे। तीसरे प्रश्न में देखिए पी बटे तीन धन क्यू बटे चार का पूर्ण वर्ग, सेम हमारा फार्मूला ए धन बी का पूर्ण वर्ग, हमारा फार्मूला क्या रहेगा वही ए धन बी का पूर्ण वर्ग बराबर ए वर्ग धन दो ए बी धन बी का वर्ग। मान रखते जाएंगे हम, ये पहले पद का वर्ग है, पहला पद हमारा पी बटे तीन का वर्ग है, धन दो गुणे पहला पद यानी पी बटे तीन गुणे बी यानी दूसरा पद क्यू बटे चार धन बी का वर्ग यानी दूसरे पद का वर्ग, क्यू बटे चार है उसका वर्ग कर दीजिए। अब ये वर्ग हो गया तो ये क्या हो जाएगा, पी वर्ग बटे तीन का वर्ग कितना होता है नौ धन, यहाँ पे देखिए ये अंश है और ये हर है, दोनों संख्याएँ, तो ये अगर कटेगा तो काट देंगे, दो एक कम दो, दो दूना चार। अब यहाँ पे अंश में क्या बचा, पी गुणे क्यू खाली बचा तो पी क्यू आ जाएगा बटे यहाँ पे तीन बचा है, यहाँ पे दो बचा है हर में, तो तीन दूना छः धन क्यू का वर्ग बटे चार चौक सोलह। ये हमारा उत्तर हो गया इसका, पी बटे तीन धन क्यू बटे चार के वर्ग का उत्तर। अब हम प्रश्न चार करेंगे। प्रश्न चार में क्या है, y ऋण तीन बटे y का वर्ग, y ऋण तीन बटे y का पूर्ण वर्ग। ठीक है, अब यहाँ पे a और ये b मान लेते हैं, तो a ऋण b का पूर्ण वर्ग, तो a ऋण b का पूर्ण वर्ग a वर्ग ऋण दो ए बी धन b का वर्ग। फार्मूले में रखते जाइए, पहला पद y है तो y का वर्ग ऋण दो गुणे पहला पद यानी y गुणे b मतलब दूसरा पद यानी तीन बटे y धन b का वर्ग यानी दूसरे पद का वर्ग तीन बटे y का वर्ग। हल कर देंगे, यहाँ पे y वर्ग ही है ऋण, यहाँ पे देखिए अंश में क्या है तीन दो और y है, तो तीन दूना छः वाई और ये y और y कैंसिल भी हो जाएगा, अंश और हर में है इसलिए कैंसिल। यहाँ कितना बचा तीन दूना छः धन यहाँ पे तीन का वर्ग नौ और y वर्ग। ये हमारा उत्तर हो गया इसका, y ऋण तीन वाई का पूर्ण वर्ग का। ठीक है, इस तरह से हमने ये प्रश्न हल कर लिया है। बच्चों अब हमारा जो छठा प्रश्न है वो है सूत्र की सहायता से गुणनफल ज्ञात करो, और उसमें जो पहला प्रश्न है एक्स ऋण पाँच और एक्स धन पाँच ब्रैकेट में दिया हुआ है। अब इन प्रश्नों को हम हल करेंगे। मैंने यहाँ लिख लिया है प्रश्न को। अब इस प्रश्न को हम ये समझ लीजिए एक्स ऋण पाँच है एक्स धन पाँच है, तो ये कौन से फार्मूले पे होगा, ए ऋण बी और ए धन बी का फार्मूला। ए ऋण बी और ए धन बी का गुणा करते हैं तो ये फार्मूले में हमको क्या मिलता है, ए वर्ग ऋण बी वर्ग। ये पहले पद का वर्ग ऋण दूसरे पद का वर्ग, इसमें पहला पद क्या है एक्स है, तो क्या हो जाएगा एक्स वर्ग ऋण दूसरा पद कितना है पाँच है, तो पाँच का वर्ग। ये उत्तर हो जाएगा एक्स वर्ग ऋण पाँच का वर्ग कितना होता है पच्चीस। तो ये हमारा उत्तर हो गया पहले छठे का पहला सवाल। इसी तरह हम दूसरा सवाल भी हल करेंगे।
अब दूसरा प्रश्न देखिए, यहाँ पे दो ए तेरह, फिर दूसरे ब्रैकेट में दो ए धन तेरह, वही फार्मूला है ए ऋण बी और ए धन बी का ही। इसको भी हल करके देख लेंगे हम। ये ए ऋण बी हो गया और ये ए धन बी हो गया। ए ऋण बी गुणे ए धन बी कितना होता है, ए वर्ग ऋण बी वर्ग। फार्मूले में रखते जाइए। पहले पद का वर्ग, पहला पद हमारा क्या है, दो ए है, तो उसका वर्ग ऋण दूसरे पद का वर्ग, दूसरा वर्ग कितना है, तेरह है, तो तेरह का वर्ग, बीच में ऋण का निशान है उसको वैसे ही रखेंगे। दो ए का वर्ग कितना होता है, चार ए का वर्ग ऋण तेरह का वर्ग कितना होता है, एक सौ उनहत्तर। ये हमारा उत्तर हो गया। और तीसरा प्रश्न हम हल करेंगे। तीसरा प्रश्न भी ठीक उसी तरह है, सूत्र की सहायता से ही करना है, कोई फर्क नहीं। ए ऋण बी और ये ए धन बी, और इसका विस्तार रूप यह था, ए वर्ग ऋण बी वर्ग है फार्मूला। अब मान रख दीजिए पहले पद का वर्ग, पहला पद हमारा कितना है, चार जेड, तो चार जेड का वर्ग ऋण दूसरा पद कितना है, पाँच वाई, तो ये पाँच वाई का वर्ग, तो ये कितना हो जाएगा, वर्ग करेंगे चार का वर्ग सोलह और ये जेड वर्ग ऋण पाँच का वर्ग कितना होता है, पच्चीस और वाई का वर्ग। चौथा प्रश्न हल करेंगे हम। चौथा प्रश्न है हमारा, यहाँ पे देखिए टू टी ऋण पाँच और टू टी धन पाँच, तो यहाँ पे मैं प्रश्न लिख ले रहा हूँ, टू टी ऋण पाँच और टू टी धन पाँच, सेम एकदम, कोई अंतर नहीं, सभी सवाल एक जैसे हैं, विस्तार एक जैसे करना है, फार्मूला एक जैसे है। फार्मूले में पहले पद का वर्ग, पहला पद हमारा टू टी है तो टू टी का वर्ग ऋण दूसरा पद हमारा पाँच है तो यहाँ पे पाँच का वर्ग हो जाएगा, तो इस दो का वर्ग कितना, चार, टी का वर्ग ऋण पाँच का वर्ग कितना होता है, पच्चीस। तो ये हमारा उत्तर हो गया, ठीक है।